नमस्कार गुड लग टिप्स में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ अर्पित दोस्तों रोज लिकर आते हैं हम आपका दैने कराशी फल बताएंगे क्या नया होने वाला है आज आपके दिन में आपका दिन अच्छा होगा साथ ही क्या लाब दिलाएगा बताएंगे आपकी प पसंदीदा प्रोग्राम गुड लग टिप्स में दर्शकों क्या करना है आपको आज के दिन को सफल बनाने के लिए साथी क्या कहता है आज का आपका राशी फल बताने के लिए हमारे साथ हमारे चूडियों में मौजूद है जाने माने जोतिश अचार यह पंदित मुकेश पंदीजी आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियों में जैशे किशना जैमाता के जैशे हरी वेरी गूड मॉर्ण तो दर्शकों आप भी जान सकते हैं पंदीजी से अपनी परिशानी और मुश्किलों से निकलने का हल बस कुछ आसान से उपायों के साथ बस सबी दर्शकों के उपर भगान शीहरी का मा लक्ष्मी का मा बगला मुकी का आशिरवाद और कप्रदस्टे हमेशा बनी रहे आप सभी का कल्यान हो आए जानते हैं कैसी रहेगी आज के दिन आपकी ग्रहों की चाल आपके सितारों की चाल आज के दिन को शुब बनाने के लि अज हर तरह की जो नेगेटिविटी है नकारात्मक्ता जो है उसको अपने दिमाग से निकाल लीजी अज आज आप नेगेटिविटी को अपने से दूर रखते तो निशित तोर पे जितनी भी सिचुएशन से इस्तितियां है वो आज आपके लिए बहुत अनुकूल हो मेरा मीठा परालठा इत्यादी खिला सकते हैं अगली जो राशी वो है विशब राशी विशब राशी वाले जो हमारे दर्शक है आज सोच समझ कर किये गए सभी काम सफल होंगे सुख और आनंद की प्राप्ति होगी जहन रखेगा आज दूसरों की बात ध्यान से सुनिये ठीक से समझे बगेर किसी भी नतीजे पर मत पहुंचेगा आज के दिन के सफलता के लिए हरे मुंग पानी में भिगो कर गवमाता को खिलाएगा दिन अच्छा गुचरेगा अगली जो राशी वह हमारे दर्शक है आज कुछ नया करने की प्लानिंग कीजिएगा नोकरी के शेतर में वेपार के शेतर में सकसे जाज आपको मिल सकती है ध्यान रखेगा लापरवा होने पर आज आप कोई ऐसा फैसला कर सकते हैं जो खुद आपके लिए नुकसान दे साबित हो जाए आलस से मत कीजिएगा लापरवा मत बनिएगा आज के दिन के सफलता के लिए तो आज हम मेल लेंगे, एक्चुली हमें अवन्तिका का मेल मिला था उध्यापूर से, उनकी जन्म की तारीक है 24.3.1990 और जन्म का समय है सुबह का 8 बच का 10 मिनट का, पंडी जानना चाहती है कि पढ़ाही करने के लिए बाहर जाना चाहती है विदेश, तो कि जा सकती है औ मैं बता देता हूं आपको, मंगल आपकी जन्म कुली में उच्चिका होके बैठा है, ये इंडिकेट करता है कि आप केरियर में बहुत सफलता हासिल कर सकती है, समस्य क्या है आपकी जन्म कुली में आपकी केरियर हाउस से कालसब दोश बनावा है, सब दोश होने के कारण आ बाहु मंगल जब साथ हो जाता है तो अंगारा क्योग बन जाता है। यह इंडिकेट करता है कि या तो केरियर में बिल्कुल हाइप आप ले लोगी या बिल्कुल जीरो सिफर हो जाओगी। मंगल शनी की हाडनेस साथ में वहाँ पर है। तो दो उपाय आप कर लीजेए। पहला उपाय तो यह है कि आपको काल सब दोश की पूजा करवाने है। दूसरा उपाय आपको जो करना है वो मंगल शनी की शान्ती करवानी हैं खेजडी के पेड़ के नीचे हैं खेजडी के डंड के साथ में। यदि आप जीवन में एक सफल इंसान बनना चाहती हैं, आप चाहती हैं कि सफलता हैं आपके कदमों को चुमें, ते मंगल शनी की शांती और सब दोश की पूजा अवश्य करवा लीजेगा। तीसरी जो समस्या है वो आपके भाग जो आपका बुध है जनमकुली में वो नीच का है। बुधवार के दिन एक बार अपने वजन के बराबर गुड का दान करवा दीजे, निशित तोर पे अगले वर्ष सन 2018-2017 के अंदर आपके बाहर जाके पढ़ने के योग बनते हैं, इस आपको फायदा मिलेगा, पंडीजी हमें एक और मेल पराप्त हुआ था, शुभम जी का जयपूर से, उनकी जनमकी तारीक है 12.02.1994 और उनके जनमका समय रात का नौच का चालिस मिनट का, पंडीजी आपके जनना चाहते हैं, जब भी कोई काम करते हैं, हामेशा विवधान कभी भी उनका कोई जो काम है, बिल्कुल सरलता से और आसानी से बनता नहीं है, तो से समध्यत कुछ उपाय चाहते हैं आप से, देखे विटा शुभम, यू आर पासिंग फॉम सच ए नेगेटिव टाइमिंग, अगस्त दोजार पंदरा से शनी की मादशा में सूरे का अंत सोला तक चलेगा, इसलिए you have to be careful regarding each and everything, व्यर्थ का अपमान, अप्यश का सामना करना पड़ सकता है, व्यर्थ की रुकाउटों का सामना करना पड़ सकता है, this is not a good time, golden time नहीं है, जब हम ये कहें कि भई, दोसों की स्पीट पर गाड़ी चलाओ, कोई दिक्कत नहीं है, पू आपको दिखाई देंगे, अप समस्याओं का समाधान आपको जो करना है, एक तो आपको तुरंद प्रभाव से पन्ना रतन धारन करना है, अपने बिजनस को आगे बढ़ाने के लिए, अपने केरियर को आगे बढ़ाने के लिए, पहली चीज़, दूसरा आपको एक लोहे क छला मध्हमा उंगली के अंदर धारन करना है छला ऐसा छो खुला वाने हो, तो इस तरह के जो चीज़े हैं उनका आपको ध्यान करना है, मैं आज आपका दो मिनट का समय ओर ले लेता हूं, अक्सर हम लोग बोलते हैं कि लोहे का छला धारन कीजिए, लोहे का चला धारन करन कि एक विधी है वो विधी मैं आपको जल्दी से सभी दर्शकों के लिए बहुत उपयोगी जानकारी मैं आपको दे देता हूँ आप समझ जाएगा ये लोहे का छल्ला जब भी धारन करते हैं तो उसको धारन करने की विधी क्या है साथ तरह के अनाज ले लिजे गेहुं हरे म प्लस साबुत लाल मिर्ची पांच या साथ एक मुठी काले तिल और एक कब तिली का तेल ये सब अनाज सुर्या से पंदा मिनट पहले एक परात में डाल दीजे अंगुठी भी उसमें डाल दीजे गायतरी मंतर का जाप करते हुए सारे अनाज को अंगुठी के साथ 15 मिनट पंदा मिनट बाद में उस अंगुठी को निकाल के अगर बत्ती की धूब लगाके मध्धिमा उंगली में धारन कर लीजे और वो जो अनाज है उसको एक काले कपने में बबान के शनी मंदिर में छोड़ आई है इस सो रुपे के अंगुठी जो है वो उसके आगे एक करोर क नीलम भी फेल हो जाता है यह तरीका है तो यह सब आप दर्शक जो है इस तरीके से इस विधी से भविश्य में अंगुठी को पहनेगा तो निश्यत तोर पे आपको फायता हो पंडी जी आपका बहुत बहुत चुक्री है जितने भी हमारे जो दर्शक अभी आपको देख रहे होंगे उन्हें लोहे का चल्ला धार्ण करने के जो सही विधी है वो बताने के लिए पंडी जी हमारे पास एक और मेल प्राप्त हो था सूरेश जी का जो कि अपने पुत्र और कुर्स करवाना चाहिए जनम समय भी है जनम का समय नहीं बताया है तो इसको सफलता प्राप्त होगी इसमें कोई दोराए नहीं अगर समय होता तो ज्यादा अच्छा रहता अब कुर्णी में दो समस्या हैं अगर आप चाते हैं कि ये बच्चा जीवन में सफलता जदी मंगल नीच का हो जाता है तो कहीं न कहीं रुकावट डाल देता है इस बच्चे को नेमित रूप से हनमान चालिसा का पाठ करना चाहिए साथ बार प्रती दिन सरसु के तेल का दीपक जला के उसके साथ में रेड कलर के जो कपड़े हैं वो इसको नहीं पहनने हैं ध् आपके पिता दादा पर दादा तीन पीडियो में किसी की अकाल मित्ती हुई हो इस बच्चे से पहले आपकी वाइफ के अबोशन हुए हो तो इस बच्चे की जनम कुली में पितर दोश आ चुका है तो जब भी आपको समय मिले एक बार उज्जन जाके पितर दोश की विध अब भोग लगाई है निशित तोर पे बच्चे के केरियर में और आपके जीवन में सुक्षान्ति सम्रद्धी मिलती रहेगी बनती रहेगी तो दर्शुम अगर किसी कारणवश आपका भी कॉल नहीं लग पा रहा है हमारे इस प्रोग्राम में तो आप अपनी समस्या और अपनी डीटेल्स के साथ हमें हमारे इमेल आइडी पर हमें मेल कर सकते हैं हमारे इमेल आइडी या गुड़ लग टिप्स अडे रीट फरस्टी अडिया नियूज डॉट कॉम पंडी यूमारे पास एक और मेल प्राप्थवाता गोपाल करशन जी का उनकी जन्म की तारीक है 11 1966 पंडी जी ने अपने जन्म का समय नहीं बता है पर यह जानना चाहते हैं लिए इनकी जीन में काफी परिशानिया बनी एटीन येर्स की राहू की मादशा चल रही है। रही वार के दिन आपको पास में जो भी भैरुजी का इस्तान हो वाँ पे चौला चड़ाना है। करकराशी वाली जो हमारे दर्शक हैं आज आपकी जो महनत है वो आपको पॉजिटिव रिजल दिला सकती है। बिजनस अच्छा चलेगा आज होने वाली आमदनीमी से कुछ पैसा फीचर के लिए अवश्य बचा लिजेगा। दूसरों के विवाद जंजड में आज मत फसिएगा। आज के दिन के सफलता के लिए भगवान गनेशी को दुर्वा चड़ा कर दिन की शिर्वात कीजिएगा। अगली जो राशी हो है सिंग राशी, सिंग राशी वाली जो हमारे दर्शक है। सबसे पहले ये देखे कि आपके लक्षे क्या है और आप फिलाल कर क्या रहे हैं। आज के दिन के सफलता के लिए किसी जरतमन्त को दवाईयों का दाना वश्य कीजिएगा। दर्शकों यहां पर वक्त हुचला एक छोटे से ब्रेकापर आपका ही मत जाएगा। क्योंगे जल्त वापस लौटे हैं आपके इस पसंदीदा प्रोग्राम गुड़ लग टिप्स में। झाल